YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आतंकवाद का पनाहगाह पाकिस्तान अपनी नापाक करतूतों से बाज नहीं आ रहा है और बीती रात पाकिस्तान ने अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर एक बार फिर से सीज फायर तोड़ा और गोलीबारी की। पाकिस्तान की इस गोलीबारी में बी एस एफ के A S I S N Yadav और कांस्टेबल वी के पांडे शहीद हो गए, जबकि सात नागरिक घायल हो गए। फिलहाल पाकिस्तानी रेंजर्स की ओर से जम्मू कश्मीर के अखनूर सेक्टर में फायरिंग की जा रही है और मोर्टार दागे जा रहे हैं। वहीं भारतीय सुरक्षा बल भी पाकिस्तानी रेंजर्स को मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं। पाकिस्तानी द्वारा राष्ट्रीय सीमा पर लगातार मोर्टार दागे जा रहे हैं, वो सीमावर्ती रिहायशी इलाकों को भी निशाना बना रहे हैं और बताया ये भी जा रहा है कि पाकिस्तान अखनूर सेक्टर के परगवाल बाजार को निशाना बना करके गोलीबारी कर रहा है और इसमें पच्चीस वर्षीय सुलक्षणा देवी, चालीस वर्षीय बंसीलाल और बाईस वर्षीय बलविंदर सिंह घायल हुए हैं, जिनको पी एच सी परगवाल में भर्ती करवाया गया है। वहीं पाकिस्तानी गोलीबारी को देखते हुए अखनूर सेक्टर के परगवाल के लोगों को सुरक्षित स्थान पर शिफ्ट किया गया है। साथ ही अरनिया और आर एस पुरा बॉर्डर इलाके के स्थानीय लोगों को भी अलर्ट किया गया। आपको बता दें कि भारत और पाकिस्तान के डी जी एम ओ के बीच चार दिन पहले ही सीमा पर गोलीबारी रोकने के लिए बातचीत हुई थी। दोनों देश साल दो हज़ार तीन के संघर्ष विराम समझौते को पूरी तरह से लागू करने पर सहमत भी हुए थे, लेकिन पाकिस्तान अपना रंग दिखाने से नहीं माना और रमजान के पवित्र महीने में बिना उकसावे के गोलीबारी शुरू कर दी।